राजस्तान प्रदेश कॉंग्रेस कमीटी के अनुशासन समीटी की बैठक आज प्रदेश कॉंग्रेस मुख्याले इंद्रा गांधी भवन स्टेशन रोड जैपुर पर अनुशासन समीटी के चेर्मेन एवं पूर्व मंतरी उदैलाल आंजना की अध्यक्षता में संपन राजस्तान प्रदेश कॉंग्रेस कमीटी के महा सचीवे प्रवक्ता स्वर्णिम चतुरवेदी ने बताये कि बैठक में अनुशासन समीटी की कोच शेर्में सकूंतला रावत सयोजग हाकम अली तथा सदश्य विनोध गोटवार उपस्तित रहे बैठक में समीटी द्वार अनुशासन भंग करने के लिए 20 से अधिक लंबित प्रकरणों पर विस्तर चर्चा की गई तथा विवेचना करने के पस्चाज सभी प्रकरणों में निर्ने हितु समीटी ने अपनी अनुशंसा राजस्तान प्रदेश कॉंग्रेस कमेटी की अध्यक्स गोविन सिंडो ता अभी तक पुल पराप्त हुई है जिन पर विदान सभागे चुनाओं की ज्यादा है उसमें उन पर ज्याज़ा चर्चालिए इस तो बात में तेक की जाएगी तो सब किसी कायते उन पर विवचार किया है उस हिसाथ से कुछ नहीं है कि यह गंबिरी है यह तुछी है पुर कोई बतानी जरूर नहीं हो तो वहारा गोपनी मामला है जब कारवाई हो कि अध्यक जी के पास रिपोर्ट चिलिजाएगी उस समय बताते हैं अभी फाइनल बेटे है कि उसके बाद हमारी कमेटी जो टिपनी करके बेज़ेगी उसके बाद देना क्या करना अध्यक जी को व मेरे साथ हमां काम काम किया मैर बढ़ा इसाथ में अध्यक मेर चिकाते हैं झाहां कि खायों की एंप मिटिंग में जी फ्रकार कि 절 खेंते हैं मिजाय क्याक टॉम्षि एञ पाइस किसे तरह की पॉर्टाइशी पाधाल इस सब नहीं करीब करीब ने क्यों ली कि बाइस आई हैं कुल बहुत साली क्या बाइस आई है यह अनुसासन समीदी जो लोग पार्टी छोड़कर के गए उसके बारे में को बंतन किया इस पार्टी छोड़कर गए वो तो सोते ही निस्का सेती हैं पार्टी से यह वो ऐसा मुदा आएगा जब उस समय ह पार में लोग बात करेंगे हमें तो नुसासन समीदी जो सिकायट आई उन पर विचार करके उनको भेजना साथ ने मेरे तो कोई शिकायट थी निद्दा शिकायट निथी जैसे जरूद पड़ेगी उस अनुसार फिर मिटिंगे करते रहेंगे वापस आज की मिटिंग में 21 इस पर चर्चा कर ली और शिकायते प्राप्त होगी तो यह तो अनुवरत चलता रहेंगा काम पार्टी में अनुस्वशन का मामला रखना पड़ेगा तो जो भी सिकायट जब आएगी हर महीने में दो मिने में एक मीटिंग कर लेंगे इस वीज में जो सिकायट आएगी उन करेंगे